ओके स्टुडेंट्स देखिए यह है लेट्स ट्राइ सेकेंड और क्वेस्टन नम्बर एट से स्टार्ट कर रहे हैं ठीक है एट में है पूजा हैस टू ताइम्स एज मैनी टू रूपी क्वाइन्स एज शी हैस टैन रूपी क्वाइन्स इफ टूटल अमाउंट इज रूपी इस टूएटी फाइंड हाव मैनी कॉइन्स ओफ इज डिनोमिनेशन शी हैस देखो कैसे सोल करेंगे हम सबसे पहले लेट कर लेते हैं कि लेट टैन रूपी के जो कॉइन्स है वो कितने एक्स है वो यह कह रहा है कि पूजा के पास कॉइन्स हैं कुछ 10 रूपे के हैं कुछ 2 रूपे के हैं ठीक है और टॉटल जो उनका अमाउंट है वो कितना है 280 तो आपने बताना है कि कितने कितने कॉइन्स हैं मैंने let किया, 10 rupee coins equal to x, ठीक है, और 2 rupee coins कितने हो गए, 2x, क्योंकि वो कह रहा है, as many 2 rupee coins, as she has 10 rupees, 2 times, 2 times कह रहा है, that means इसका twice हो गया, 2x हो गया, ठीक है, तो अब जब यह x है, यह 2x है, तो मैं amount निकालूंगा, total amount of 10 rupee coins, देखो, 10 rupee coins के कितने है, हमारे पास ऐसे coins कितने है, x तो x into 10, या 10 into x, that means मेरे पास total rupees हो गए, 10x, यह हमने वो चीज यहाँ पर लागू की है, जैसे आपने देखा होगा, आपके पास 5 rupee के 10 सिक्के हैं, ठीक है, 5 rupee के कितने सिक्के हैं आपके पास, 10, तो आपके पास total rupee कितने होगे, 5 into 10, 50 rupees, ठीक है, तो वो चीज यहाँ पर amount of 2 rupee coins, तो 2 multiply by 2 rupees के coins कितने हैं मेरे पास, 2x, तो यह आगया 2x, 2, 2 is a 4x, that means यह मेरे पास होगे 4x rupee, अब total rupee मेरे पास कितने हैं, 280, ठीक हैं, तो according to question क्या हो जाएगा, जो 10x हैं यह rupee, और प्लस जो 4x हैं, यह दोनों को add कर देंगे, तो कितना आजाएगा, 280 आजाएग to 280 upon 14, 14 to the 28, 20, x equal to 20, that means 10 rupees coins कितने आगे, 20, क्योंकि यह हमारा x था, ठीक है, और 2 rupees coins कितने होगे, 2x, मतलब 2 into 20, 2 into 20 equal to 40 coins, ठीक है, यह आपका answer आएगा, इस question का, next question पर चलते हैं, 9th, 9th question है, the difference of 2 whole numbers is 25, the ratio of 2 is 28, ratio 23, what are the numbers, यह कह रहा है, दो number है, जिनका difference कितना है, 25 है, और उनका ratio यह दिया गया है, तो आपने number बताने, तो मैंने ले लिया, first number equal to x, first number मेरे पास क्या हो गया, x हो गया, second number क्या हो जाएगा, x minus 25, मतलब difference हो गया, x minus 25, ratio कितना आजेगा, 28 ratio 23, according to question, first number था x, second number हुआ, x minus 25, ratio का मतलब अपन, equal to 28 upon 23, cross multiply करेंगे, तो 23 की x से multiply होई, 23x, equal to 28 की x से multiply होई, 28x हो गया, minus 28 की 25 से होई, 700 हो गया, ठीक है, digit एक साइड करेंगे हम, और जो आपके variables हैं, वो एक साइड करेंगे, 23x, minus 28x, equal to minus 700, 23 में से 28 minus हुआ, minus के 5 आए, minus 5x, equal to minus 700, minus से minus cancel होगया, and x equal to आगया, 700 upon 5, cancel out किया, तो 140 आगया, x equal to कितना आगया, 140, इसका मतलब, first number मेरे पास कितना आगया, 140, और second number कितना आजाएगा आपका, 25 का difference है, x minus 25, that means, 140 minus 25, 115, ये आपका answer आजाए, ठीक है, दो नमबर्स आएंगे, आपके, 140 and 150, next question पे चलते हैं, 10th question है, P.U. has only rupees 100 and rupees 500 currency notes in her bag, the total money in her bag is rupees 8500, if the number of rupees 100 note is one more than the twice of the number of rupees 500 note, find the number of each type of notes in her purse, मतलब, P.U. के पास, 2 तरहें के notes हैं, 100 के हैं, और 500 के हैं, तो total जो amount है, उनका इखटा होगे, वो आया है, 8500, आपने बताना हैं कि कितने तरहें के कितने-कितने notes हैं, और condition क्या कह रहा है, कि जो 100 rupees के note हैं, वो क्या है, 500 के note से twice हैं और one more है, तो वो ही condition मैंने यहाँ पे ला 2X plus 1, यह question के according लिखा है हमने, इसका twice और उससे one more, amount कितना हो जाएगा अब, 500 रुपे के notes हैं उनका, देखो, 500 रुपे के कितने notes हैं, X, तो amount कितना हो गया, 500 multiply by X, that means 500 X, ठीक है, और इसी तरहें से amount of 100 rupees note कितना हो जाएगा, 100, break it 2X plus 1, 100 से multiply करेंगे, तो 200X plus यह आगया 100, अ अब, total rupees आए 8500, according to question, यह rupees थे मेरे 500X, plus यह आए 200X plus 100, और total मिला के कितने आए 8500, solve करेंगे 500 plus 200, 700 plus यह 100 equal to 8500, 700X equal to 8500 में से plus का 100 है, उदर गया तो minus 100 हो गया, 8400 बच गया, and x equal to 8400 upon 700, cancel किया, तो 12 आगया, that means x equal to मेरे पास कितना है, 12, और x मैंने क्या let किया हुआ है, 500 rupees note, that means मेरे पास 500 rupees note कितने आगे, 12, और 100 rupees के कितने हो जाएंगे अब, 2X plus 1, that means 2 into 12 plus 1, 12 to the 24 plus 1, 25 notes, यह 25 notes आपके पास किसके आगे, 100 rupees के आगे, ठीक है, यह आप कहां से है, 11th question है, in a drawing competition, काफी lengthy questions हाई है, तो आपके पास books होंगी, आप book में से इस question को read कर सकते हैं, मैंने इसलिए इसको short करके, dash dash करके लिखा हुआ है, ठीक है, 11th question है, solution क्या करेंगे, we have total participants, मेरे पास total participants कितने हैं इसमें, 60, winner कितने हैं, मैंने let कर लिया, let winner equal to x, then number of other participants, total 60 है, winner x है, तो other कितने बचे हैं मेरे पास, 60 minus x, winner gets rupees 200, then total amount, अब देखो, winner कितने रुपे ले रहे हैं, 200 रुपे, और winner हैं, कितने total x हैं, तो कितने रुपे गए winner के पास, 200 into x, that means 200 x rupees, other participant get rupees 50, other participant को कितना मिल रहे हैं, 50 rupees, और total amount कितने हो गए, 60 minus x, क्योंकि other participant कितने हैं, 60 minus x, multiply by 50, यह आगया 3000 minus 50 x, तो total rupees कितने given हैं, 4500, तो according to question क्या होगा, जो यह 200 x है, वो plus 3000, minus में 50 x, equal to 4500, solve करेंगे, 200 में से 50 minus हुआ, 150 x बचा, equal to 4500, minus यह plus 3000 था, उधर गया थो, minus 3000 हो गया, यहां 1500 आया, and x equal to 1500 upon 150, cancel कर दिया, 10 आ गया, that means x equal to 10, और x क्या था मेरे पास, number of winner participants, that means number of winner participant कितने आ गए, 10, and other participant कितने हो जाएंगे, 60 minus x, that means 60 minus में 10, यह आ गया 50, ठीक है, other participant कितने आ गए, आपके, 50 आ गए, question number 12 है, a carpenter charged rupees 5000 for making a bed, the cost of material used is rupees 1400, and the labor charge are rupees 300 per hour, for how many hours did the carpenter work, यह कह रहा है कि एक carpenter जो है, बैड बनाने के लिए 5000 रुपय लेता है, ठीक है, cost of material, इसमें material की cost कितनी है, आपकी 1400 रुपय है, तो उसने लेने लेने material के, and labor charge कितना है, 300 per hour, labor charge, मतलब उसको बनाने का जो cost है, वो 300 रुपय पर hour है, एक hour यदि हो काम करेगा, तो 300 रुपय लेगा, तो वो पूछ रहा है, how many hours did the carpenter work, carpenter ने कितने घंटे काम किया, let carpenter works equal to x hour, मैं मान लेता हूँ, carpenter ने कितने घंटे काम किया, x hour काम किया, आगे, total charge कितना है, उसका 5000 रुपय, चार्ज of material कितना हो गया, रुपय लेबर चार्ज कितनी हो गई, पर hour, उसकी लेबर चार्ज हो गई, 300 रुपय पर hour, ठीक है, लेबर चार्ज कितनी हो गई, 300 रुपय पर hour, according to question, 1400 ये रुपीज तो उसने लेने लेने, plus 300x, एक घंटे के 300 रुपय, x घंटे काम किया, तो 300x, और equal to 5000, solve करेंगे, 300x यहीं पर रखेंगे, 1400 ये equal to के उधर जाएगा, minus हो जाएगा, 3600 आया, and 300x equal to 3600, then x equal to 3600 upon 300, cancel out किया 12, that means x equal to कितना आगया 12, carpenter works 12 hours, ठीक है, तो ये 12 hours उसने काम किया, ये आपकी let's try second थी, complete हो गई है, I hope सब को समझ आई होगी,